घरेलू।
और रोली क्या बना रही? ए दुल्हन। दुल्हन खुद लगी हुई है अपने डेकोरेशन में।
हरा कहाँ गया वो दूसरा? एक नज़र इधर भी।
गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और ये देखिए सुबह की गुड न्यूज़, इस प्यारी सी गाय ने इस क्यूट से बेबी को जन्म दिया है आज। और ये देखिए यहाँ पे हो रही है मेहंदी के फंक्शन की डेकोरेशन की तैयारी। और डेकोरेशन के लिए हमने घर की ही चीज़ों का इस्तेमाल किया, घर में ही पड़ी हुई चीज़ों को ही काट पीट के उन्हीं से कुछ बनाए हैं। फ़िलहाल तो अभी इस कार्डबोर्ड का बनने वाला है मेहंदी बोर्ड। और यहाँ देखो दुल्हन बेचारी खुद भी लगी हुई है काम में, <laughs> इतना ज़्यादा काम है। तो देखिए अब इधर मैं भी आ गई, तो मैं भी लग गई हूँ थोड़ी सी हेल्प कराने में। तो यहाँ मैं मेहंदी बोर्ड के लिए लिख रही हूँ। मेरी ड्राइंग कुछ ख़ास अच्छी तो नहीं है, पर थोड़ा बहुत ट्राई कर रही हूँ, क्या पता अच्छा ही हो जाए। कोशिश करने में क्या जा रहा है। तो बड़ा आराम आराम से सोच सोच के <laughs> बना रही थी ताकि कुछ गड़बड़ ना हो, कुछ ख़राब ना हो। फिर भी स्केल तो मिला नहीं, स्केल पता नहीं कहाँ रख दिया था बच्चों ने। तो ये कार्डबोर्ड को ही ऐसे कट करके उसी का स्केल बना ली हूँ। बताओ, स्केल भी हमारा जुगाड़ू है, तो सोचिए डेकोरेशन कितना जुगाड़ू होगा। <laughs> तो ऐसे ही धीरे धीरे इधर बोर्ड तैयार करूँगी। तो कलर में भी नहीं समझ में आ रहा था क्या कॉम्बिनेशन करें, तो इसलिए ग्रीन और येलो का हमने कॉम्बिनेशन रखा। तो मैं और मेरी कज़न हम दोनों लगे हुए हैं कलर करने में। तो ब्रश थोड़े पतले ही थे, क्योंकि कुछ मतलब पहले से कोई प्लानिंग नहीं थी ना कि हमें घर पे ही बनाना है, तो ये जो बच्चों के ड्राइंग के थे उसी को ही हमने यूज़ किया है। फिर भी कोशिश कर रहे थे, लेकिन अच्छा ही बन गया था। मैं आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि बोर्ड हमारा कैसा रेडी हुआ था। और आप चाहे तो आपके भी घर में अगर फंक्शन हो तो आप भी ऐसे रेडी कर सकते हैं, बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल है और ज़ीरो बजट में है। <laughs> तो इस तरह से बोर्ड भी तैयार हो जाएगा। पूरा डेकोरेशन दिखाती हूँ आगे थोड़ा सा वीडियो में।
तो ये देखें अभी ऐसी हमारी बातें हो रही हैं कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो इधर बोर्ड जब तक रेडी हो जा रहा है, इतने में इधर डेकोरेशन आगे की शुरू कर दे रहे हैं, क्योंकि धीरे धीरे शाम होती जा रही है और शाम को फंक्शन शुरू हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे ये फूलों का जो ये गजरा है इसको लगा रहे हैं थोड़ा बहुत। ये भी घर में रखा हुआ था तो हमने घर में रखी हुई चीज़ों को यूज कर लिया। और इधर रेडी हो गई है मेहंदी की प्लेट। और ये देखिए हमारा डेकोरेशन, कमेंट करके बताना कैसा लगा डेकोरेशन। <laughs> बिल्कुल ज़ीरो बजट में है ये, है ना अच्छा। और ये जो मोरपंख का कलश दिख रहा है ये भी मेरी कज़न ने खुद बनाया था अपने हाथों से। तो यहाँ पे हो गई है हमारी दुल्हन रेडी अपनी मेहंदी के लिए, अपनी मेहंदी के फंक्शन के लिए। और भी बाकी सब यहाँ रेडी हो रहे हैं। और टना, यहाँ मैं भी आ गई हूँ रेडी होके। मैंने साड़ी पहनी है <laughs> सीक्वेंस, और ये देखे तो मैं भी रेडी हो गई हूँ। और अब चलते हैं आगे, देखते हैं बाकी सबका क्या हो चल रहा है, यहाँ पे कैसी तैयारी चल रही है। तो यहाँ ये सब तो खड़े थे फ़ोटो शूट के लिए, बट मैं तो वीडियो <laughs> शूट कर रही थी तो मैंने तो वीडियो बनाया। ये मौसी जी हैं, ये दुल्हन है और दुल्हन के इधर ये दीदी हैं, मेरी बड़ी दीदी। तो यहाँ पे अब शुरू हो गया है मेहंदी लगना दुल्हन को। तो ये मेहंदी आर्टिस्ट बुलाया था दुल्हन ने खुद, शायद इनकी ये फ्रेंड हैं, मुझे ज़्यादा नहीं पता। बहुत प्यारी मेहंदी लगाई थी इन्होंने, बहुत ही प्यारी। और इतना मतलब बिल्कुल सिंपल वे में इन्होंने लगा दिया था और ऐसे लुक इतनी सफाई से इन्होंने लगाई थी मेहंदी, बहुत ही अच्छी मेहंदी लगाई थी। गर्मी भी काफ़ी हो रही थी तो पंखे भी चल रहे थे। <laughs> ये देखिए, अब देखिए डेकोरेशन कितना प्यारा लग रहा है। आर से दुल्हन का नाम है और एच से दुल्हन के होने वाले हस्बैंड का नाम है। तो फुल हैंड मेहंदी इनकी चल रही है। I hope ये डिस्टर्ब ना हो रहे हो मेरे वीडियो बनाने से। <laughs> तो जब तक इनकी मेहंदी लग रही है, अब देखते हैं आगे का और क्या कार्यक्रम चलने वाला है। थी, बहुत प्यारी लग रही थी।
तो उधर मेहंदी लग रही थी, इतने में आ गई हैं बड़ी मौसी जी और बुआ जी मेहंदी का शगुन डालने के लिए। तो यहाँ पे जो बड़े होते हैं वो मेहंदी का शगुन डालती हैं सब लेडीज़ें। और फिर उसके बाद शुरू हो गई dance, मस्ती, गाना। सबने बहुत प्यारा dance किया और ये जो dance करी ये भी मेरी कज़न है, बहुत प्यारा dance करती है। और ये देखिए इतने में मेहंदी कितनी लग गई है, देखिए है ना कितना प्यारा डिज़ाइन, फुल हैंड, बहुत स्मूथ लगाई है, बहुत क्लियरिटी से। और फिर यहाँ शुरू हो गई दुल्हन की मेहंदी का फ़ोटोशूट। ये देखिए बहुत नटखट है दुल्हन हमारी, ये देखो <laughs> मिल गया ना सबूत। और फिर ये देखिए पूरी मेहंदी है ना, कितना प्यारा डिज़ाइन, बहुत प्यारा, मुझे तो बहुत प्यारा लगा डिज़ाइन, बिल्कुल क्लियरिटी के साथ है, समझ में भी आ रहा है। <laughs> तो अब बज गए हैं रात के ग्यारह और यहाँ मैं भी मेहंदी लगवा लेती हूँ। तो मुझे दीदी मेहंदी लगा रही थी। तो आपको वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, अभी शादी का वीडियो बाकी है तो देखने के लिए अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Shubh's vlog को मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए।